दोस्तों स्वागत है एक नए वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आपके पास redmi note 10 pro max है या रेडमी का कोई और फ़ोन है तो आप किस तरह से सिम इंसर्ट करके नेटवर्क की सेटिंग कर सकते हैं। जब आप फर्स्ट टाइम मोबाइल लेते हैं तो इसमें बहुत सारे इशूज़ भी आते हैं नेटवर्क से रिलेटेड, तो आपको प्रॉपर तरीके से यहाँ पे सिम की सेटिंग कर लेनी है। तो सिम इंसर्ट करने के लिए आपको अपना सिम इजेक्टर टूल लेना है और इससे आप कहीं भी जहाँ पे भी आपका सिम ट्रे है वहाँ पे इस तरह से सिम को बाहर निकाल लेना है। सिम ट्रे को बाहर निकालने के बाद आपको सिम, अगर आप एक सिम डाल रहे हो तो किसी भी ट्रे में डालो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन मैं रिकमेंड करता हूँ कि आप ये बीच में डालना है ना। बीच में डालने के बाद इस तरह से आप इंसर्ट कर देना। इंसर्ट करने के बाद आप मोबाइल को यहाँ पे अनलॉक कर लेना। आपको मोबाइल रीस्टार्ट करने की कोई भी आवश्यकता नहीं है। जब आप इस तरह से करोगे ना तो आपके पास कुछ ऐसा आएगा तो ओके कर दीजिएगा। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, सेटिंग पे चले जाना है। सेटिंग पे जा कर के SIM card and mobile network पे चले जाना है। जब इस पे जाओगे ना तो जो सिम इंसर्ट होगा ना वो सिम दिखेगा, जो सिम नहीं होगा वो सिम नहीं दिखेगा। तो अभी देखो, अभी ये वाला जो सेटिंग है ना, डिफ़ॉल्ट कॉल्स और डिफ़ॉल्ट डेटा कार्ड, इसको मैं बता देता हूँ क्योंकि मैंने दो सिम नहीं लगा रखा है। यहाँ पे अगर दोनों सिम होता तो डिफ़ॉल्ट कॉल्स यानी कि कॉल्स आप किस सिम से करना पसंद करते हो, तो अगर ये यहाँ पे चेक मार्क करते हैं ना, इसका मतलब होता है कि बार बार ये पूछता आपसे, और अगर एक कर दोगे तो डायरेक्ट कॉल आपका एक सिम फर्स्ट सिम से लग जाएगा, अगर दो कर दोगे तो दूसरे सिम से लग जाएगा, डायरेक्ट लगेगा, यानी कि डिफ़ॉल्ट हो जाएगा। और डेटा कार्ड यानी कि आप नेट सिम वन से चलाना चाहते हो सिम टू से, तो जिससे आप आप नेट चलाना चाहते हो उससे आप सेलेक्ट कर सकते हो। तो मैंने एक ही सिम लगा रखा है इसलिए मेरा एक ही सेलेक्ट है। अब एक चीज़, सबसे पहले आपको सिम की सेटिंग बताता हूँ। तो जिस सिम की सेटिंग करनी है, सिम वन की, सिम टू की, तो सिम वन की सेटिंग करनी है तो सिम वन पे आप क्लिक कर लोगे। सबसे ऊपर जो आपको आता है वो नाम आता है, तो नाम आप कुछ भी रख सकते हो, ज़रूरी नहीं है कि जो डिफ़ॉल्ट नाम है वही रखो, नाम से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। ओके, इसके बाद सिम का नंबर भी आप एडिट कर सकते हो, कुछ भी रख सकते हो। और यहाँ पे एक्सेस पॉइंट नेम होता है, तो एक्सेस पॉइंट नेम को अभी हम कुछ भी नहीं छेड़ेंगे क्योंकि इसको हम बाद में सेट करेंगे। सबसे पहले आपको क्या करना है, नीचे में प्रेफर्ड नेटवर्क टाइप पे जाना है और यहाँ पे सबसे ऊपर जो आ रहा होगा ना आपके फ़ोन में वो कर देना है, है ना। तो मैं प्रेफर एल टी कर देता हूँ, अगर आपका फाइव जी है तो फाइव जी कर दीजिएगा। और यहाँ पे मोबाइल नेटवर्क्स पे आता हूँ, इसको आपको ये ब्लू करके रखना है। और यहाँ पे यूज वॉल्ट, आपको इसको इनेबल करके रखना है। इसको इनेबल नहीं करोगे तो बहुत सारे केसेस में ऐसे होते हैं कि भाई डायरेक्ट वीडियो कॉलिंग नहीं होती है आपकी। ओके, और यहाँ पे मेक कॉल्स यूजिंग वाईफाई, तो वाईफाई कॉल्स भी आपको इनेबल कर देना है। ओके, अब ये मैंने कर दिया। अब यहाँ पे कॉल ड्रॉप की समस्या भी ख़त्म हो जाएगी, वीडियो कॉल की भी ख़त्म हो जाएगी, मतलब हमने नॉर्मल सेटिंग कर दिया। अब यहाँ पे करने के बाद आपको एक्सेस पॉइंट पे जाना है बाद में, और इसके बाद यहाँ पे एक बार रीसेट कर देना है, है ना।
अब ये कर लिया आपने, इसके बाद आपको बैक चले जाना है। सिम की सेटिंग तो हो गई वहाँ पे। अब यहाँ पे मोबाइल डेटा अगर आपको एक्टिव करना है तो यहाँ से आप कर सकते हैं। तो ये जे, जो सिम आप सेलेक्ट होगा उसी सिम से आपका मोबाइल डेटा चलेगा। इसके बाद कुछ एडिशनल सेटिंग्स भी होती हैं, जैसे कि डेटा रोमिंग होता है। तो भैया रोमिंग के पैसे वैसे तो लगते नहीं हैं आज के डेट में। तो यहाँ पे आप जैसे कि इंटरनेशनल रोमिंग है तो इंटरनेशनल रोमिंग का कोई मतलब नहीं है, लेकिन हम इसको भी ऑलवेज कर देते हैं, यहाँ पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है ना। और यहाँ पे सेट डेली डेटा लिमिट का ऑप्शन आता है, जैसे कि आप देख सकते हो। तो जैसे ही आप यहाँ पे रोमिंग को आप इनेबल करते हो, यहाँ पे डेटा लिमिट का ऑप्शन आता है, तो इसकी वीडियो मैंने अलग से बना रखी है। और यहाँ पे मोबाइल नेटवर्क डायग्नोस्टिक का ऑप्शन आता है, तो यहाँ से आप नेटवर्क टेस्ट कर सकते हो, ठीक है। तो ये टेस्ट के ऊपर भी अलग से वीडियो बना रखी है, ओके। तो यहाँ पे नॉर्मली आपको इतना ही सेटिंग करना होता है और सिमिलरली आप सिम टू में भी कर सकते हो। तो इतना सेटिंग करने के बाद अब आपको क्या करना है कि इधर बैटरी वाले की तरफ से आपको ऐसे करना है, मोबाइल डेटा आपका इनेबल करके और एक बार नेट चला करके देख लेना है। अब एक चीज़ और बताता हूँ, बहुत सारे केसेस में ऐसा होता है कि नया मोबाइल लोग लेते हैं और सिम डालते हैं तो भैया उनका नेट नहीं चलता है। तो देखो एयरटेल वेयरटेल में खास करके ऐसा इशू जा रहा है, तो आपको एक चीज़ रिकमेंड करता हूँ कि अगर आप सिम डाल रहे हो, नेट नहीं चल रहा है, तो पुराना सिम की वजह से भी होता है ऐसा, तो दूसरे मोबाइल में डाल के देखो, या फिर आप ये सारी सेटिंग कर लो और मोबाइल को रीस्टार्ट कर लो, आपका नेट चलेगा। और अगर फिर भी नहीं चल रहा है तो यार सिम फिर ना आप चेंज कर लो, क्योंकि सिम में भी इशूज़ हो सकता है अगर किसी और फ़ोन में भी उससे नहीं चल रहा है तो। और नहीं तो आपको एक नोटिफिकेशन मिलता है एयरटेल की तरफ से, जैसे ही सिम डालोगे जो सर्विस मैसेज होता है तो उस पर दो तीन बार क्लिक करके एक्टिव कर लो, ओके, ओटीपी आता है। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।